अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम यासिर में एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ typhoid के लिए। तो इसके अंदर हम जानेंगे आखिर typhoid के अंदर आखिर क्या लक्षण देखे गए हैं। तो पहले हम इसी चीज़ को समझ लेते हैं। Typhoid के अंदर लक्षण ये देखे गए हैं कि इसके अंदर जिस्म पे हमारे रैशेस पड़ जाते हैं और आप देखेंगे बाजू हो गया आपका और पेट हो गया, पेट का हिस्सा, और इस जगह पर आप धूप की रोशनी में सुबह ही सुबह नहार में जब आप उठेंगे तो आप देखेंगे धूप की रोशनी, ताज़ी धूप निकलती है तो उसके अंदर ये दाने खशखश की तरह होंगे, चमक रहे होंगे बिल्कुल जैसे बारीक बारीक मोती हैं, और साथ में आपका सिर में हल्का दर्द भी रहेगा इसके अंदर, और आपको लैट्रिन बार बार आएगी, वो भी पतली लैट्रिन, यानी आपका निज़ाम हाजमा बिल्कुल ख़राब हो चुका होगा, क्योंकि इसके अंदर आंतों के अंदर बुखार बैठ जाता है और हड्डियों में भी बुखार बैठ जाता है अगर हमने इसका इलाज नहीं किया तो। असल में इसके अंदर खाना हमें ज़्यादा हार्ड नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा हार्ड खाना खाते हैं इसके अंदर तो हमें और ज़्यादा दिक्कत होना शुरू हो जाती है, क्योंकि इसके अंदर आंतें बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं। तो इसके लिए हम नुस्खा ऐसा लेकर आए हैं जो आप खुद ही अपने घर पर इस्तेमाल करिए और अपना इलाज खुद कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या क्या चीज़ें लेना है मैं आपको ये बता दे रहा हूँ। पहले इसको मैं तारुफ करा दूँ आखिर ये चीज़ क्या क्या है। पहले नंबर पर ये हो गया हमारा गाँव गाँवजुबा देख लिया आप, ये ये गाँवजुबा हो गया। और उन्नाब तो सब जानते हो और आप भी देख लिए उन्नाब, ये उन्नाब हो गया। और फिर हो गया आपका खाक्सी जिसे बोलते हैं खुब कला, ठीक है। और ये हो गई हमारे ख़त्मी, ये छोटी छोटी टिकली होती है काली कलर की। और ये हो गई हमारी अजवाइन जो हर कोई जानता है खाने के अंदर पड़ती है। और लास्ट में जो है हमारा ये आ गया शहद, खालिस शहद लेना है आपको। तो करना क्या है, गाँवजुबा, उन्नाब, खाक्सी, ख़त्मी और ये अजवाइन, इन सब चीज़ों को बराबर वज़न में, यानी जैसे तीन एक खुराक का मैं बता रहा हूँ, एक चम्मच आपने गाँवजुबा का आपने दरदरा कुटा हुआ ले लिया या टूटा हुआ तो ये आता ही है, एक चम्मच ले लिया, तीन से चार आपने उन्नाब ले लिए और दो चुटकियाँ आपने इसकी ले ली खश ये खाक्सी की, और साथ में ये ख़त्मी आपने एक चम्मच डाली और एक आधे चम्मच आपने इसके अंदर डाला अजवाइन। इन सब चीज़ को मिलाने के बाद, क्योंकि हम ये अपना अलग तैयार करते हैं पुड़ियों के अंदर तो हमारा अपना हिसाब होता है, इसको समझाने में थोड़ी दिक्कत हुई आपको। तो इन सब चीज़ों को ऐसे मिकदार के अंदर लेंगे और सवा गिलास पानी लेंगे, उसके अंदर आप इसको उबालेंगे। जब ये उबलते उबलते आधा रह जाएगा, उबलते उबलते आधा रह जाएगा तो इसको आप छान के अपने पास महफूज कर लेंगे एक गिलास के अंदर। अब एक मिनट गुजर गुजर जाएगा इसको छने हुए, तो आप दूसरे गिलास में लौट लें ताकि जो नीचे की गाद है या उसके अंदर कुछ ना कुछ रेत वगैरह होती है जड़ी बूटी में, तो वो नीचे बैठ जाएगी। ऊपर का पानी आप ले लेंगे, उसके अंदर आधा चम्मच शहद मिलाएंगे और शहद मिलाने के बाद आप इसका सेवन करेंगे।
और इसके अंदर आप ये कर सकते हैं एक्स्ट्रा पावर बढ़ाने के लिए और रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा तेज़ी से करने के लिए। इसी उबलते हुए नुस्खे के अंदर, इसी उबलते हुए नुस्खे के अंदर आप क्या करेंगे, पांच आपको मुनक्के लेना है। मुनक्के लेने के बाद उसके बीज निकाल लीजिएगा, ठीक है। बीज निकालने के बाद आप उसको काट के उसके अंदर डाल दिएगा और दो अंजीर उसके अंदर डाल दिए ताकि जिस्म में जो कमज़ोरी आती है उसको भी वो ख़त्म कर दे और बुखार आपका बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाए। अब इसका सेवन कितने बार करना है, जो मैंने बताया ये इतना ही सेवन आपको करना है। ये एक नुस्खा बताया, ये सुबह चलेगा और रात चलेगा। आप तीन टाइम भी इसी को पी सकते हैं उबाल कर, यानी एक बार उबालेंगे आप सवा गिलास पानी में, जिसका उबलते उबलते आधा रह जाएगा तो एक बार पी लेंगे सुबह में। नहार मुँह पी सकते हैं, ज़बरदस्त रिजल्ट रहेगा इसका। और खाने से एक से डेढ़ घंटे के बाद भी पी सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रहे। और आप दोपहर में पी सकते हैं, यानी जब भी आपका थोड़ा फासला हो खाने से एक डेढ़ घंटे का। और एक बार रात को सोते वक्त आपको ये पीना है। दिन में तीन बार पी सकते हैं, मतलब सुबह, दोपहर और रात में। इसका सेवन करेंगे तो आपको ये जिस्म में एक तो ताकत महसूस कराएगा और साथ ही साथ आपके जो है aanto के अंदर जो बुखार बैठ गया और जो उसके अंदर छाले से पड़ जाते हैं, aanto के अंदर इसके अंदर एक दाने एक छाले से पड़ जाते हैं, इस वजह से खाना हम कुछ भी हज़म नहीं कर पाते, इसको aanto को बुखार कहते हैं, ठीक है। तो मसला यह है, इसके अंदर परहेज़ आपको इन चीज़ों का करना होता है कि आप कोई भी हार्ड चीज़ नहीं खाएंगे। यानी अगर आप शुरुआत में तो ऐसी चीज़ लेंगे जो खुद ही जाके पेट में हल हो जाए, समझ रहे हैं ना बात को। यदि दलिया हो गया या मूंग की दाल हो गई, बहुत ज़्यादा गला हुआ, ठीक है, मूंग की दाल हो गई, तेज़ मिर्च मसाले इसके अंदर बंद रहते हैं, खट्टी चीज़ें, तली हुई चीज़ें, सब कुछ बंद रहती है, उबला हुआ खाना होता है। और जब आपका एक हफ़्ता गुजर जाए इस परहेज़ से, उसके बाद आप रोटी शुरू कर सकते हैं। और रोटी ऐसे शुरू करेंगे, जब आपकी रोटी फूलती है तो उसके ऊपर एक बारीक छिक्कल आ जाता है रोटी के ऊपर, वो छिक्कल आप रोटी पे से उतार लेंगे। मोटी वाली रोटी नहीं खाना है, जो छिक्कल बारीक वाला आया है। अब आपके घर कोई सा भी सालन बना है, यानी मसाले वाला तेल, मसाले वाला कैसा भी हो, बस तेल छोड़कर, तो आप उसके अंदर हल्का सा पानी मिलाकर या आ, पानी मिलाकर थोड़ा सा लाइट कर लेंगे आप, और उसके बाद उस रोटी के छिक्कल से आप उस सालन को खा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अपना धीरे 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 आप परहेज़ करते जाइए और परहेज़ आपका धीरे धीरे कम होता जाएगा और दवाई आप इस्तेमाल करते रहेंगे, typhoid ख़त्म होता जाएगा। लेकिन याद रखिए, एक बार जब आप typhoid की रिपोर्ट कराएंगे तो अगर आपने पूरा इलाज भी कर लिया तो तीन महीने तक आपको रिपोर्ट के अंदर बार बार पॉजिटिव ही दिखाएगा। इस चीज़ से आप बेफिक्र रहिए, ये आपको क्लियर नहीं दिखाएगा इसके अंदर, ये आपको खुद ही एहसास करना पड़ेगा। फिर जब आपकी लैट्रिन बिल्कुल सही होने लगे और आपके दिमाग का दर्द ख़त्म हो जाए, दाने बिल्कुल ख़त्म हो जाए, तो आप इस नुस्खे को छोड़ सकते हैं। लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखें, इसके साथ एक आपको ख़मीरा मैं बता रहा हूँ, वो साथ में लेना है, वो आप देख लीजिएगा।
इसके अंदर आप इसके अंदर आप एक खमीरा मरवरीद लेंगे, ठीक है। खमीरा मरवरीद इसके अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये खमीरा मरवरीद, ठीक है। ये खमीरा मरवरीद आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये इसके अंदर ज़रूर चलता है, सच्चे मोतियों का बनता है, ठीक है, जिसमें जो ताकत कम हो जाती है हमारी, जितनी भी ताकत है हमारे जिस्म में कम हो जाती है, उन चीज़ों को ये पूरा करता है और बुखार को भी ख़त्म करता है, ठीक है। तो इससे ताकत आई है। इसको खाने का मिकदार इतना है, यानी जो चना होता है हमारा भुना हुआ चना, यही वाले चने इतना ही आपको सुबह, दोपहर, शाम और रात, दिन में चार बार आप इसको लेंगे और इसका सेवन करिए और बाकी आपके सारे typhoid की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। अब आप देखना कि मेरे सिर का दर्द ख़त्म हो गया, मेरा हाथ पैरों का दर्द ख़त्म हो गया और जिस्म में जितने भी लैट्रिन वगैरह मुझे बिल्कुल सही होने लगी। लेकिन दाना जो है हमारा अब भी चमक रहा है, तो समझ लिए अभी आपके अंदर थोड़ा बहुत typhoid है। लेकिन अगर आप परहेज़ कम करना चाहें तो कम कर सकते हैं, लेकिन एक काम आप करेंगे, उसके बाद आप एक चुटकी लेंगे इसकी खुबकला की, यानी खाक्सी की, एक चुटकी लेंगे और दो लीटर पानी के अंदर आप इसको उबालेंगे। उबालने के बाद यही वाला पानी पीना है। इस चीज़ का ध्यान रखें, जो हम होटलों में जाते हैं, शादियों में जाते हैं, यहाँ पर जो खा जो पानी पीते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं, क्योंकि ये कम लेवल पर होते हैं, ये पानी ज़्यादा गहराई में नहीं होते, इस वजह से इसके अंदर बहुत सारे जरासीम होते हैं। तो ज़्यादातर कोशिश करें कि आप पानी जो पियेंगे वो पानी आपको पीना है उबला हुआ। लेकिन जो typhoid के मरीज़ हैं उनको चाहिएगा वो खुबकला उसके अंदर डाल लें, ताकि उनका जड़ से एक एक हड्डी में से जड़ से सारा बुखार बिल्कुल ख़त्म हो जाए। इस चीज़ का परहेज़ करिए जो मैंने सारे बताए हैं, और इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। शहद की अपनी तासीर है और ये और ज़्यादा आपको शिफा देगा इंशाअल्लाह। इस नुस्खे को इस्तेमाल करिए। जो जो चीज़ें मैंने बताई है, इसको खाने का तरीका यह है कि आप इसको पिए और इसके बाद भी आप इसका सेवन कर सकती हैं, ठीक है। बाकी और कोई जानकारी के लिए आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।